यूएन में पाकिस्तान के झूठ की पोल खुलने के बाद एक बार फिर उसे दुनिया के सामने शर्मसार होना पड़ा। दरअसल युगांडा की राजधानी कंपाला में आयोजित राष्ट्रमंडल सदस्य कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान फिर से दुनिया के सामने झूठ परोस रहा था, बल्कि कश्मीर को लेकर कई आरोप लगाए। लोकसभा सचिवालय की तरफ से जारी बयान के मुताबिक पाकिस्तानी संसदीय प्रतिनिधिमंडल ने महासभा में कहा कि भारतीय सेना ने कश्मीर पर कब्जा किया था। पाकिस्तान के इस झूठे प्रचार पर भाजपा सांसद रूपा गांगुली ने तत्काल पलटवार किया। सांसद गांगुली ने कहा कि सैन्य शासन की परंपरा पाकिस्तान में प्रचलित है। इस्लामाबाद के ही 33 साल तक सैन्य शासन रहा था। उन्होंने कहा कि भारत में सैन्य शासन के बारे में कोई नहीं जानता। भारतीय दल लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला की अध्यक्षता में इस कॉन्फ्रेंस में पहुंचा था। दल में बिरला और गांगुली के अलावा लोकसभा में कांग्रेस दल के नेता अधीर रंजन चौधरी, एल हनुमंथैया, अपराजिता सारंगी और लोकसभा की महासचिव स्नेहलता श्रीवास्तव शामिल थे। इससे पहले पाकिस्तान के मालदीव में आयोजित दक्षिण एशियाई वक्ताओं के शिखर सम्मेलन के दौरान भी कश्मीर मुद्दे को उठाया गया था, लेकिन भारत के कड़े विरोध के बाद माले की इस घोषणा में इसे खारिज कर दिया गया। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.